Hello students, O2IS Academy की DRAW सीरीज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, मेरा नाम जोती कोशल है, और जैसा कि आप जानते हैं, हम H.A.S. एक्जाम के लिए विछले एक साल के Current Affairs को कवर कर रही हैं और इस सीरीज के अंदर भी हमने बहुत सारे सब्जेक्ट्स को कवर कर लिया है, आज आपका Ranks and Reports का Lecture No.2 है अगर आपको इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारी O2IS Academy की आप को जाकर डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ पर आपको HPS Prelims Test Series 2022 के नाम से एक कोर्स मिल जाएगा जिसके Content Section में आपको Free Resources के अंदर Current Affairs की PDF मिल जाएगी आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और रिवाइस कर सकते हैं जो भी बच्चे आने वाले H.A.S. एक्जाम की प्रेपरेशन करना चाहते हैं तो एक बार जाकर उसको भी आप Explore कर सकते हैं तो शुरू करते हैं अपनी आज की Ranks and Reports से तो सबसे पहली आपकी जो रिपोर्ट है That is State of Indian Forest Report तो ये जो रिपोर्ट है हमारी Ministry of Environment, Forest and Climate Change इस रिपोर्ट को निकालते हैं और ये रिपोर्ट बताती है कि हमारी कंट्री के अंदर जो Forest Cover है और जो Tree Cover है वो कितना जादा Increase किया है ये एक ऐसी रिपोर्ट है जो 1987 से निकलती हुई आ रही है और हर दो साल बात ये रिपोर्ट लॉंच होती है Union Ministry ही इसको लॉंच करती है जो Environment वाली हमारी Ministry है अभी जो 2021 के अंदर जो रिपोर्ट निकली थी Indian State of Forest Report वो 17th रिपोर्ट थी अपनी सीरीज के अंदर अब इस रिपोर्ट ने बताया कि 2019 के मुकाबले 2021 में जो Forest Cover है वो थोड़ा सा Increase करा है Even इस रिपोर्ट ने बहुत अलग-लग Key Findings भी दी जैसे कि इन्होंने बताया कि कुछ ऐसी स्टेट्स हैं जिनके अंदर जो Forest Cover है वो Increase किया है In the same way कुछ ऐसी स्टेट्स हैं जिनके अंदर Forest Cover Decrease किया है Especially जो North Eastern वाला रिजन है उनके अंदर पिछले मुकाबले पिछले रिपोर्ट के मुकाबले जो Forest Cover है वो Decrease किया है In the same way यहाँ पर कुछ ऐसी स्टेट्स हैं जैसे आंदर प्रदेश होगी तेलंगाना होगी उनके अंदर जो Forest Cover है वो Increase किया है अगर मैं बात करूँ कि हमारी Country के अंदर ऐसी कौनसी स्टेट है जिसमें सबसे जादा Forest Cover देखने को मिलता है यह तो मैंने आपको Gains और Losses बताया है इसने आपको इस चीज से रिलेटनी करना कि सबसे जादा Forest Cover कौनसी स्टेट में देखने को मिलता है तो सबसे जादा जो Forest Cover है वो मध्य प्रदेश में देखने को मिलता है और उसके बाद अरुनाचल प्रदेश में देखने को मिलता है हाला कि पिछले साल के मुकाबले इनका Forest Cover थोड़ा Decrease हुआ है पर यह जो अरुनाचल प्रदेश है वो Second Number पर है इन दे सेम वे अगर मैं Geographical Area-wise यहाँ पर बात करूँ मतलब कि उनकी State के Area-wise उनका जो Cover है वो कितना है तो सबसे जादा जो Cover है वो North Eastern Region में ही देखने को मिलता है तो आपने Indian State of Forest Report के बारे में यहाँ पर ध्यान रखना है नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हमारा जो Economic Survey है उन्होंने ये बताया है कि All Over the World जो Countries है उनमें से India Third Number पे है जिसके अंदर जो Forest Cover है वो Increase किया है ध्यान रखना जो पिछले वाली अभी रुपोर्ट मैंने आपको बताई थी वो हमारी Country के अंदर जो अलग-लग States है वो कैसा Perform कर रही है Forest Cover के अंदर आपने ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो Last मैंने आपको रिपोर्ट बताई उसके अंदर हमारी Country के अंदर जो States है उनको यहां पर Rank किया गया है कि उनके अंदर जो Forest Cover है वो कितना Increase किया है लेकिन इस सर्वे के अंदर बताया गया कि All Over the World किन-किन Countries के अंदर जो Forest Cover है वो Increase किया है तो हमारा जो इंडिया है वो Third Number पे है जिनके अंदर Forest Cover Increase किया है In the same way अगर मैं World के Forest Area की बात करूँ तो 2% Forest हमारे इंडिया में भी लाइक करते है अगर मैं इंडिया के Geographical Area की बात करूँ तो इंडिया का जो 24% Geographical Area है वो Forest Cover के अंदर आता है In the same way यहाँ पे बताया गया कि जो 66% World Forest Area है वो Total 10 Countries के अंदर लाई करता है जैसे ब्राजील हो गया जहाँ पे Amazon Forest आपको देखने को मिलेंगे ऐसे अलग-अलग Countries जो है वो यहाँ पर in-list करी गई है In the same way हमारी Country के अंदर मैंने आपको अलग-लग States का बताई दिया कि जो largest Forest Cover है वो मध्यप्रदेश वाले रीजन में देखने को मिलता है In the same way जो geographical area wise जो Forest Cover है वो मिजुरम और अरुनार्चल प्रदेश इन रीजन में स्पेशली North Eastern वाले रीजन में देखने को मिलता है Next हम बात कर लेते हैं Global Drug Policy Index के बारे में जो की एक organization निकालती है जिसका नाम है Harm Reduction Consortium अब यहाँ पे 30 countries को ये rank करते हैं कि उन countries के अंदर Drug Menace को fight करने के लिए क्या इन्होंने कोई ना कोई policies बनाई है तो यहाँ पे हमारा जो India है उसका rank 18th आया है In the same way यहाँ पे कुछ countries है इनको अलग-अलग scores भी दिये जाते हैं जैसे 100 में से तो यहाँ पे जो Norway है वो top पे है That means Norway country के अंदर Drug Menace को fight करने के लिए यहाँ पे अलग-अलग जो policies वगेरा होनी चाहिए वो सारी-सारी बनी हुई है तो आपने याद रखना है कि India का rank जो है वो 18 था है इस list में Next हम बात कर लेते हैं Smart Policing Index के बारे में तो एक foundation है जिसका नाम है Indian Police Foundation यह New Delhi के अंदर एक organization है basically institute है अब यह जो foundation है वो यह चेक करता है कि हमारी country के अंदर जो अलग-अलग states है उनके अंदर जो अलग-अलग police stations है क्या वो Smart Policing को एक तरह से practice कर रही है कि नहीं Smart Policing का मतलब यहाँ पे यही है कि वो अलग-अलग technologies का use कर रही है policing की services वगेरा provide करने के लिए तो यहाँ पर यह देखा गया कि जो आंदर प्रदेश वाली जो state है यहाँ पे इन्होंने top किया है उनको यहाँ पे 10 में से 8.11 score मिला है तो आपने याद रखना है हमारी country के अंदर जो Smart Policing की practices हैं वो सबसे जादा आंध्रप्रदेश में एक तरह से practice करी जाती है next हम बात कर लेते हैं कि एक आपका best police station का जो award है वो दिया जाता है जो कि Ministry of Home Affairs इसको देते हैं अब जो Ministry of Home Affairs है वो अलग-अलग police stations में से top 10 police stations को यहाँ पे निकालते हैं list के अंदर उन police station को ही यहाँ पे लिस्ट के अंदर डाला जाता है जिन्होंने बहुत अच्छी अच्छी जैसे practices करी है police services प्रोवाइड करने के लिए अब यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि जो दिली का सदर बजार वाला police station है उन्होंने first rank हासिल किया है इन the same way यहाँ पे अलग लग police stations है जिन्होंने अलग लग ranks लिये है तो at least आपको पहले तीन जो rank है उनके बारे में पता होना चाहिए जैसे second number पे Odisha का गंगापूर police station हो गया इन the same way third number पे हर्याना का भट्टु कलन police station हो गया तो आपने इन तीनों police station के बारे में याद रखना है next हम बात कर लेते हैं नीती आयोग का एक index है जो की sustainable development goal, urban index and dashboard 2021 and 22 वाला अब आपने इस चीज़ के बारे में ये याद रखना है कि जितने भी urban areas है उनके अंदर जो हमारे सारा sustainable development goals हैं क्या वो implement करे जा रही है यहां पर इन्होंने जब rank किया तो इन्होंने ये देखा कि जो शिमला है वो यहां पर टॉप performer निकल के आया that means यहां पर शिमला के अंदर sustainable development goals को implement करने के लिए बहुत जाता ध्यान दिया जा रहा है in the same way जो worst performer है जारखन के अंदर जो धनबाद वाला region है वो worst performer है इनके ओपर बिल्कुल भी इस region के अंदर sustainable development goals के ओपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया जाता even यहां पर यह अलग अलग categories के अंदर states को या फिर urban areas को डालती है जैसे aspirant category होगी जिसका की score 0 से लेके 49 तक के बीच में आएगा in the same way performer category होगी जो की 50 से लेके 64 तक का score आएगा in the same way एक achievers category होगी तो आपने इस इंडेक्स के बारे में sustainable development goal अर्बन इंडेक्स के बारे में आपनी ध्यान में रखना है next हम बात कर लेते हैं कि जो world health organization है वो एक report निकालती है जिसका नाम है global tb report अब इस global tb report के तहट उन्होंने ये बताया है कि इंडिया के अंदर tb का बहुत जादा burden है ठीक है और इन्होंने इवन ये भी बताया कि covid-19 pandemic होने की वज़े से जो भी tb के अंदर जो भी progress हो रही थी वो या तो रुक गई है या फिर वो बहुत जादा reverse हो गई है जो हवा के अंदर जो droplets वगएरा है उससे फैल सकती है sneezing से फैल सकती है spitting से फैल सकती है इन सब चीजों से ये जो microbes है एक person से दूसरे person के अंदर enter कर सकता है और enter करके फिर ये करता क्या है अलग-अलग organs को affect करता है सबसे जो famous organ है जिसको affect करता है वो है lungs तो हम कहीं बार इसको lungs TB भी कह देते हैं इवन TB के regarding अगर मैं वैक्सिन की बात करूँ तो यहां पर एक वैक्सिन आपको देखने को मिलेगी कि एक treaty होती है जिसको हम बोल देते हैं Constitution of World Health Organization तो यहां पर बहुत सारी countries है जो इस treaty को sign करती है और इसका member बन जाती है और ultimately World Health Organization का काम यही है कि all over the world जितिनी भी यहां पर disease related health related problems है उन सब को धान में रखते हुए अलग-अलग rules and regulations की निकालते हैं जैसे अलग-अलग diseases के तहत pandemic हो गया, endemic हो गया and in the same way epidemic हो गया इन सब चीजों को यह declare करते हैं तो आपने World Health Organization के बारे में याद रखना है इवन यह एक United Nation की specialized agency है जिसको की 1948 के अंदर बनाया गया था next हम बात कर लेते हैं rule of law index के बारे में जो की world justice project इस index को निकालते हैं अब इस index के अंदर भी यह क्या करेंगे all over the world जो अलग-अलग countries हैं जैसे की 139 countries हैं उनको यहाँ पे ranking प्रोवाइड करते हैं अब यह किस base पे इस ranking को प्रोवाइड करते हैं तो यह check करते हैं कि क्या उस country में rule of law को follow किया जा रहा है कि नहीं rule of law का मतलब यहाँ पे यह है कि अगर उस country के अंदर कोई भी यहाँ पे अलग-अलग जैसे rules वगेरा बनाए गए हैं और उस rules के तहत ही लोगों को यहाँ पे justice वगेरा प्रोवाइड किया जा रहा है तो यहाँ पे जो भी justice प्रोवाइड किया जा रहा है वो efficient और fair तरीके से प्रोवाइड किया जा रहा है in the same way लोगों के fundamental जो rights हैं उनको protect किया जा रहा है और यहाँ पे जो भी rules बनाए जा रहे हैं वो एक तरह से बिल्कुल clear होने चाहिए इन चीज को follow करते हुए यह countries को यहाँ पर rank करते हैं in the same way हमारी जो country है उसका rank 79 आया है out of 139 countries अगर मैं world justice project के बारे में बात करूँ यहाँ पे तो इस index को यह 2006 से निकालते हुए आ रही है और यही check करते हैं कि all over the world किन किन countries में rule of law को follow किया जाता है next हम बात कर लेते हैं state energy efficiency index के बारे में तो हमारी जो ministry of power के under जो bureau of energy efficiency है and even उसके साथ मिलकर जो alliance for energy efficient economy है यह दोनों मिलकर इस index को निकालती है इस index के नाम से ही clear हो रहा है कि यहाँ पे यह states को rank करेंगे based upon कि उस state के अंदर कितनी जादा energy efficiency है energy efficiency का मतलब यहाँ पर यही होता है कि थोड़ी energy use करने के बावजुद भी हम बहुत जादा काम जो है वो perform कर पा रही है that means यहाँ पे जो भी energy use हो रही है वो efficient तरीके से use हो रही है even यह यहाँ पे अलग-अलग categories के अंदर state को rank करते हैं score provide करते हैं जैसे इसके अंदर भी aspirant category होगा contender होगा, achievers होगा, front runners होगा depending upon कि उस state का क्या score आता है तो यहाँ पे जो सबसे उपर state आई है जिसने सबसे अच्छा perform किया है तो वो है करनाट का तो आपको पता होना चाहिए कि जो हर्याना है वो third number पे आया है जिनका score 59.5 है that means वो achievers की category में लाई करते हैं in the same way Bureau of Energy Efficiency के बारे में मैंने आपको बताई दिया कि Ministry of Power के underlie करती है और ये भी एक statutory body है जिसको की एक act के द्वारा बनाया गया है next हम बात कर लेते हैं कि एक institute है जिसका नाम है हुरून Research Institute तो ये एक index निकालते हैं एक list निकालते हैं जिसको बोलते हैं हुरून India Future Unicorn List अब ये इस list के अंदर check करते हैं कि कौन सी country के अंदर अब जैसे इंडिया से related list है ये तो that means इंडिया के अंदर जो अलग-अलग states हैं उन state में से सबसे ज़ादा startups कौन सी state से आ रहे हैं इवन यहाँ पे इंडिया को भी अलग-लग country से compare किया और यहाँ पर ये बताया कि सबसे ज़ादा जो startups है वो United States वाले region में देखने को मिलते हैं और second number पे जो startups है वो China वाले region में देखने को मिलते हैं और third number पे हमारा India आता है जिसके अंदर नए नए और जो startups है वो बहुत ज़ादा आते हैं देखने को मिलते हैं in the same way अगर मैं इंडिया के अंदर भी अलग-लग states की बात करूँ यहाँ पे तो सबसे ज़ादा startups आपको Bangalore वाले region में देखने को मिलेंगे in the same way Mumbai हो गया फिर Guru Gram हो गया और फिर उसके बाद New Delhi और Noida हो गया तो आपने इन रिजन्स के बारे में याद रखना है startup का मतलब यहाँ पर यही है कि नया business शुरू करने के लिए जो entrepreneurs होते हैं कोई ना कोई नई चीजों को शुरू करते हैं उसको हम startup बोल देते हैं ठीक है तो उसी के base पे इस list को निकाला जाता है next हम बात करते हैं कि जो नीती आयोग है उन्होंने एक और report निकाली है जिसका नाम है reforms in urban planning capacity in India अब इस report के तहट जो नीती आयोग है उन्होंने ये बताया है कि आपको urban planning करने के लिए एक अलग से scheme को launch करना चाहिए जो की एक central sector scheme होनी चाहिए that means यहाँ पे सारा का सारा जो खर्चा है वो center सरकार उठाएगी in the same way उन्होंने उसका नाम भी बताया that is 500 healthy cities program इसके नाम से आपको central sector scheme को launch करना चाहिए और यहाँ पे कुछ funds जो है वो allocate करने चाहिए ताकि हमारी country के अंदर जो भी urbanization हो रही है जिन regions में भी urbanization हो रही है उनके उपर थोड़ा fund खर्च किया जा सके और यहाँ पे urban planning और अच्छी हो सके तो अगर मैं urbanization के बारे में बात करूँ तो urbanization का मतलब यही होता है कि जो लोग है वो rural area से urban areas की towards move करते हैं क्योंकि उनको बहुत सारी facilities provide होती है इंद सेम वे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो 2011 के census के according हमारी country के अंदर जो urbanization है वो 31.1 percentage है और धीरे-धीरे यह जो urbanization है वो increase करती जा रही है even यहाँ पे इन्हों ने urbanization के बारे में और कुछ information provide करी है जैसे कि कौन से ऐसे region है जिनके अंदर urbanization बहुत जादा हो रही है specially आपको union territories के अंदर urbanization 75% देखने को मिलेगी that means अगर जो average है यहाँ पे मैंने urbanization बताई ना आपको 31.1 percentage है 2011 के census के according तो average के हिसाब से यह कितनी जादा percentage है in the same way अगर मैं बाकी के regions की बात करूँ कई ऐसे regions है जिसमें urbanization बहुत कम है जैसे बिहार, औरिसा, असाम वाला region हो गया in the same way कई ऐसी states हैं जिसमें urbanization बहुत जादा है 40% तक urbanization यहाँ पर देखने को मिलती है तो अब जितनी जादा urbanization होगी उस वज़े से उस urban area के अंदर बहुत जादा development करने की यहाँ पर जरूरत है next हम बात कर लेते हैं global crypto adoption index के बारे में तो यह channel ISIS एक company है वो इस index को निकालती है और इस index के अंदर survey किया जाता है और यह check किया जाता है कि क्या लोग ready है bitcoin को accept करने के लिए या फिर यहाँ पर अगर मैं bitcoin की बात करूँ तो cryptocurrency को कौन-कौन जो लोग है वो accept कर रहे हैं तो इस survey के तहत यह पता चला कि all over the world जो वेतनाम है वो top number पे है जिन्होंने cryptocurrency को एक तरह से accept करना शुरू कर दिया है in the same way second number पे यहाँ पे इंडिया है जो की cryptocurrency को adopt करने की बात कर रहे है that means यहाँ पे जादतर हर एक लोग को cryptocurrency के बारे में पता है तो cryptocurrency कौन-कौन सी होगी जैसे bitcoin हो गया, ripple हो गया, ethereum हो गया तो यह अलग-अलग cryptocurrencies जो है जो आपको यूज में देखने को मिलती है cryptocurrency यहाँ पे यह होती है जो की एक तरह से ऐसी currency होती है जिसको कोई भी bank regulate नहीं करता यहाँ पे decentralized तरीके से इस currency की जो transaction वगेरा होती है तरी centralized तरीके से होती है इवन यह blockchain technology के उपर based होती है तो यहाँ पे जो भी आप transaction एक परसन से दूसरे परसन को करते हो तो वो public ledger system के अंदर record हो जाता है ठीक है, एक block के अंदर एक तरह से record हो जाता है तो आपने cryptocurrency के इंडेक्स के बारे में याद रटने नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो हुरून इंडिया है और एडल गिव है वो एक list निकालते हैं जिसका नाम है एडल गिव हुरून इंडिया philanthropist list अब इस list के अंदर ये rank करते हैं अलग-अलग philanthropists को philanthropists होते कौन है जो भी यहाँ पे बड़े-बड़े businessmen होते हैं जो की लोगों की welfare के लिए यहाँ पे पैसा वगेरा देते हैं तो उनको हम philanthropist कह देते हैं तो सबसे top number पे जो आए है वो अजीब फ्रेम जी आए है जो की विपरो company के मालिक है तो आपने पहले तीनों को याद रखना है second number पे शिव नडार है और तीसरे number पे जो जीओ के मालिक है मुकेश अंबानी जी वो यहाँ पर आते हैं Next हम बात कर लेते हैं Safe Cities Index 2021 के बारे में तो यहाँ पर एक organization है जिसका नाम है Economist Intelligence Unit तो यह organization इस list को निकालते हैं और यहाँ पर चेक करते हैं कि all over the world कौन सी ऐसी cities है जहाँ पर रहने लाइक एक तरह से safest city है जहाँ पर रहने लाइक जो health होगी infrastructure हो गया, environment हो गया ठीक है यह सारी की सारी चीजे बिलकुत सही है तो इस list के तहत उन्होंने ये निकाला कि जो Denmark की capital Copenhagen है वो सबसे safest city है रहने लाइक बहुत अची जगा है In the same way Myanmar के अंदर जो Yangon है वो सबसे bottom पे लाइक करती है वो बिलकुल भी safe city नहीं है तो अगर मैं बात करूं कि क्या हमारे इंडिया की भी cities यहाँ पे देखने को मिली है तो आपको 48th rank पे New Delhi देखने को मिलेगा और 50th rank पे आपको Mumbai देखने को मिलेगा जिनको अलग-अलग जो scores है वो यहाँ पे 100 में से scores प्रोवाइड करे गए है क्योंकि scores की भी यहाँ पे अलग-अलग categories बना दी गई है जैसे कि हमारे जो Mumbai और New Delhi है वो दोनों के दोनों highest safety वाली category के अंदर लाई करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि पहले 3 rank जो है वो Denmark हो गया, then Canada का Toronto हो गया और Singapore वाला जो region है वो यहाँ पे सबसे safest city है रहने-like city है Next हम बात कर लेते हैं Global Manufacturing Risk Index के बारे में तो यहाँ पर एक US-based company है जो की property consultant company है जिसका नाम है कुश्मेन और वेक फिल्ड तो यह इस index को निकालते हैं इस index के नाम से ही clear हो रहा है कि यह इस index के अंदर जो अलग-लग countries है उनको rank करते हैं कि कौनसी country के अंदर अगर manufacturing करनी हो manufacturing का मतलब यहाँ पर यह होता है किसी चीज को एक छोटे raw material से अपने processed चीज के अंदर convert करना हो तो कौनसी country के अंदर manufacturing जो है वो सबसे ज़ादा easy है तो यहाँ पर देखा गया कि top number पे China आ रहा है second number पे हमारा India है और third number पे यहाँ पे US देखने को मिला तो यहाँ पे अलग-अलग parameters को यहाँ पर देखते हैं जैसे कि कि क्या उस country के अंदर manufacturing को restart कर सकते हैं अगर वो manufacturing unit बंद हो जाए तो क्या उसको दुबारा से restart कर सकते हैं in the same way यहाँ पे अलग-अलग risks को क्या cover किया जाता है और वहाँ पे operating cost जो है ठीके manufacturing unit लगाने की जो operating cost है वो कितनी पड़ जाती है तो इन सब parameters को ध्यान रखते हुए यह countries को rank करते हैं तो आप देख सकते हो हमारा India जो है वो second number पे है तो आपने इन ranks और reports के बारे में ध्यान रखना है यहां तक हमारी जो ranks and reports है वो cover हो गई है next class के अंदर हम जो next subject है उसको शुरू करने वाले हैं so I hope आपको समझ में आया होगा thank you so much and have a nice day